वेलकम एवरीवन, आज मैं आपको छाया मत छूना इस पोइम के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर हैं बता रही हूँ। तो पहला प्रश्न है, यश है ना वैभव है, मान है ना सरमाया। यहाँ पर सरमाया का अर्थ बताना है। तो सरमाया का अर्थ होता है पूंजी। पूंजी है यहाँ पर उत्तर। शर्माना अधिकांश लोग इसका उत्तर देते हैं, लेकिन वो उत्तर गलत है, तो इसका उत्तर है पूंजी। उसके बाद प्रश्न आता है, शरद रात आने पर भी किसके न खिलने का दुख है। शरद रात आने पर भी चांद के ना खिलने का दुख यहाँ पर कवि मना रहा है। भूली सी एक छुअन बनता हर जीवित क्षण, इसमें कौन सा अलंकार है? यहाँ पर अलंकार का प्रयोग जो हुआ है वो उपमा अलंकार का प्रयोग है। किसी की जब तुलना करते हैं, यहाँ पर भूली सी एक छुअन बनता हर जीवित क्षण में तुलना हुई है छुअन की और जीवित क्षण की। तो जब दो वस्तुओं की तुलना की जाती है, कंपैरिजन किया जाता है, तो वहाँ पर उपमा अलंकार होता है। प्रश्न है, छाया मत छूना कविता के कथन को गंभीरता किसने प्रदान की है? यहाँ पर लाक्षणिकता ने गंभीरता प्रदान की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांदनी रात के पीछे कौन सी रात छिपी रहती है? कवि के अनुसार चांदनी रात के पीछे अमावस्या की अंधेरी रात छिपी रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृग तृष्णा का क्या अर्थ है? मृग तृष्णा का यहाँ पर अर्थ है धोखा। क्या होते हुए भी दुविधा से ग्रस्त रहते हैं? क्या होते हुए भी दुविधा से ग्रस्त रहते हैं? तो साहस होते हुए भी हम लोग दुविधा से ग्रस्त रहते हैं। प्रश्न है, रस बसंत जाने से क्या तात्पर्य है? इसका उत्तर होगा उचित समय बीत जाने पर। फूल का खिलना से क्या अभिप्राय है? फूल का खिलना से जीवन की तुलना की गई है, तो जीवन में सुख जब हमें मिलते हैं, यानी कि कवि कहता है फूल का खिलना, तो यहाँ पर सुखों की प्राप्ति यानी कि फूलों का खिलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छाया मत छूना कविता में क्या होते हुए भी दुविधा से ग्रस्त रहते हैं? साहस होते हुए भी दुविधा से ग्रस्त रहते हैं। छाया मत छूना कविता में प्रयुक्त कुंतल शब्द का क्या अर्थ है? कुंतल होता है जिसके बाल घने लंबे हों, उसे कुंतल कहा जाता है, तो लंबे केश यहाँ पर उत्तर सही है। कुंतल के फूलों की याद, कुंतल के फूलों की याद में कुंतल शब्द का क्या अर्थ है? वही यहाँ पर केश यानी बालों से है, हेयर। उसके बाद प्रश्न है, छाया मत छूना कविता में प्रभुता शब्द का क्या अर्थ है? प्रभुता शब्द का अर्थ है संप्रभुता। पूज्य कठिन यथार्थ क्या है? पूज्य कठिन यथार्थ चुनौती को स्वीकार करना जो है उसे कहा जाता है। चंद्रिका का प्रतीकार्थ क्या है? चंद्रिका का प्रतीकार्थ है सुख। जीवन में सुहावनी चीज़ें क्या हैं? जीवन में सुहावनी चीज़ें हैं सुरंग सुधियाँ, ये सभी जीवन की सुहावनी चीज़ें हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, दुविधा की अधिकता के कारण कवि को क्या दिखाई नहीं देता? दुविधा की अधिकता के कारण कवि को पंथ दिखाई नहीं देता है। पंथ का मतलब होता है रास्ता दिखाई नहीं देता है, उसे समझ में नहीं आता है कि किधर की ओर जाए। प्रश्न है, कवि ने मानव को किसका पूजन करने के लिए कहा है? कवि ने मानव को यथार्थ का पूजन करने के लिए कहा है। यथार्थ यानी जो सच्चाई हमारे सामने है उस रास्ते पर हमें चलने के लिए कवि ने कहा है। छवियों की चित्र गंध किस प्रकार की है? तो यहाँ पर छवियों की चित्र गंध जो है वो मोहक प्रकार की है। छाया मत छूना कविता में यामिनी का क्या अर्थ है? यामिनी का अर्थ है तारों भरी चांदनी रात। गिरिजा कुमार माथुर कृत कविता का नाम क्या है? अभी जो हम कविता पढ़ रहे हैं उसी का नाम है छाया मत छूना। छाया मत छूना कविता में क्या होते हुए भी दुविधा से ग्रस्त रहते हैं? साहस होते हुए भी हम दुविधा से ग्रस्त रहते हैं। आज के इस वीडियो में मैंने आपको ये सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बताए हैं, जिन्हें हम वन लाइनर्स भी कह देते हैं। आप इसका ओनली आंसर देख सकते हो, तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिए जिससे कि आपको सभी क्वेश्चंस लर्न हो जाएं। उसके बाद आपको जो भी प्रश्न समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। आ, इसी तरह के यदि आप और कोई प्रश्न या कोई पाठ पढ़ना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हो। And thank you for watching. Channel को आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें।